हर हर महाद एक किसान बंदू मैं लगकुस पाल आपका एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चनल लेलके पाल खेती बारी में किसान बाईयों गेहों में बालिया निकलते वक्त जब आपकी फसल गबोट वस्ता में आती है तो आप भूल कर भी ये चार गलती ना करें नहीं तो काफी नुक्सान उठाना पड़ेगा और कौन-कौन से बातों का ध्यान रखना है मतलब किन-किन बातों का ध्यान आप इस अउस्था में एदि करते हैं तो आपकी गेहों की पैदावार बढ़ जाएगी ये सारी जयनकारी हम इस वीडियो के माद में जानेंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं किसान भाईओं Πले हम उन चार बातों के बारे में बात करेंगे जिनको गेहुं में बालिया निकलते ह경 यह गबोडकारीन पर्यूघ में बहुं नहीं करते हैं मिल रिच्तर कहीं है तो इसे से बहुत तेजी से पोदे की लंबाई बढ़ती है जिसे बालिया पतली रह जाएंगी पोदा काफी लंबा हो जाएगा और लंबाई अधिक होने कारा फसल गिर सकता है तो जिसे से आपको काफी नुक्सान उठाना पड़ेगा तो इसलिए यूरिया का प्रयोग इस जब हो तो आप इन उरुकोओ का प्रयोग करते हैं तो आपके पौदे को इसका लाब नहीं मिलता है क्योंकि गियों में निकलने की प्र signaling जब चल रही हो तब आप इन उरुको को देते हैं तो दस से पंद्यों बाद इनका काम चालू होता है काने का मतलब दस-पंद्र दिन की पौधा लेना चालू करेगा तब तक बहुत देर हो चुकी होगी तो इसलिए किसान भाजू यदि आप इसका प्रयोग करेंगे तो केवल यो केवल आपका पैसा बरबाद होगा और इसका लाब आपकी फ़सल को नहीं मिलेगा इसलिए बियर्थ में पैसा खर्च करने से ब नहीं मिलेगा गुर्थ प्रमोटर का लाब पौधे को जो है वह लगभग 50-60 दिन का समय जब हो चुका होता है तो उस समय गुर्थ प्रमोटर देने पर पौधे को फूरतर लाब मिलता है तो इसलिए किसान भाजू इस स्टेज में आपको गुर्थ प्रमोटर देने से पौधे श्वाद काम सिचाई के बिशह में बता दें कि इस टाइम पर यदि के खेत में नमी नहीं नहीं है तो आपको जवरावाही करते है तो पौधा पौधे को पौषकत्त नहीं मिल पाये है और पौधा पहले से भी सुखना चलू हो जाएगा ओर पोसक्ततों की कमी से बालिया छोटी और कमजोर रह जाएंगी, दाने का भराव भी ठिक से नहीं हो पाएगा, जिसे से दाना पतला और स्रिकुडा रह जाएगा, जिसके करण किसान भाईयों आपका उत्पादम भी प्रोहाइद होगा, तो किसान भाईयों ये रहा चार काम ज काफी बढ़िया उत्पादम ले सकें, तो पहला काम जो है किसान भाईयों उरुकों का प्रयोग जो इस टाइम आपको वो घुलनसील लिक्विड उरुक का भी प्रयोग जरूर करना है, खास तोर पर इस प्रे ऐसे उर्वक जिसमें फासपूरस और पोटास जैसे पोसक्तत होती है, इस टाइम पर तो पूरी हो जाएगी, जिससे दाने का भराव, बालनिया, मोटी, दाना वजनी, दाना चमकीला हो जाएगा, जिससे आपका उत्पादम अधिक होगा, तो ऐसे ही गुलनसील लिक्विड उरुकों का प्रयोग आपको जरूर करना है, जैसे हम आपको कुछ उरुकों उरुक बता दें, तो किसान भाईयों जैसे 13, 43, 13 हो गया, 0, 52, 34 हो गया, तो ये उरुक यदि आप इस टाइम पर देंगे, तो आपको काफी बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा, दूसरा है किसान भाईयों बोरान की पूर्ती, यदि आपको लगता है कि आपके फसल में बोरान की कमी है, तो आप इस टाइम पर किसान भाईयों बोरान जरूर दीजिए, क्योंकि जो इस टाइम फूल बनता है, आपने देखा होगा, बालियों में यहूं के छोटे-छोटे सफेद रंग के फूल बनता है, या आप ध्यान से देखेंगे, तब आपको दिखेगा, उससे परागल की किरिया काफी अच्छे से होगी, और जो पोसक्त तो है, वो बालियों तक कहुंचने में काफी सहायख होगा, जिससे दाने का भराव अच्छा होगा, परागल की किरिया जितने अच्छे से होगा, दाने का भराव उतना अच्छा होगा, तो परदावार भी उतना ही अच्छा होगा तो किसान भाईयों बोरान का परयोग इस टाइम पर आपको जरूर देना चाहिए जरूर करना चाहिए और तीसरा जो है फभून्द जनीत रोग किसान भाईयों अगर आपके पौदों में फफुद रोग है तो उसका बचाव जरूर करें इसके लिए आप फफुद जनीत रोग करें और अगर आपके पौदों में फफुद रोग नहीं है तो इसके परयोग करने से बचें फालतु में परसा बरबात नहीं करना है तो इस तरह से किसान भाजियों आप जो बाते बताई गई हैं यदि आप उसका अनुश्रण करते हैं तो निशित ही आपके गेहूं की पैदावार बढ़ेगी तो आप इसका प्रेउपयोग करें मैं आसा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें दूसरे किसान भाजियों पास शेयर करें ताकि वो भी इस जनकारी से आउगत हो और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रंटे वाले बटन को दबा कर आल पस्लेट करें ताकि ऐसे ही खेती भारे से समझे जनकारी आपको समय समय पर मिलती रहे इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए हर हर महादेव